कोई सरकार आती है तो यहाँ पर दलितों की भलाई नहीं करती है।
पाँच साल में तो हमरा देखे में कुछ नहीं कैले हमनी के।
नीतीश कुमार का देंगे? वो तो हमको कुछ नहीं दिए।
केंद्र सरकार को हम अथी जिम्मेदार देते हैं।
राशन राशन आवता राशन भर के मिलते नहीं है।
और हमारे गांव में कोई विकास नहीं है।
बिहार की पहली विधानसभा है जो Uttar Pradesh से सटी हुई है, नाम है उसकी दरौली विधानसभा। हम उसके चिलमरवा गांव में आए हैं। यहाँ एक विवाद है। आप सुनते होंगे कि ब्राह्मण दलितों से बहुत दूर रहते हैं, लेकिन यहाँ एक अद्भुत खेला चल रहा है कि ब्राह्मणों का घर तो दलित टोली के आसपास भी नहीं है, उनसे कई फरलांग की दूरी पर उनका घर बना हुआ है, लेकिन उनकी ज़मीनें ब्राह्मणों की एकाएक दलित बस्तियों में पैदा हो जाती हैं और वही एक ज़मीन यहाँ भी एकाएक पैदा हो गई है किसी तिवारी की, और वो बेच दिया है किसी यादव को। आइए इनसे पूछते हैं कि क्या मामला है।
मेरे घर के पास ही ज़मीन है। ब्राह्मण सब बोल रहे हैं कि यह ज़मीन हमारा है, लेकिन पूरा इसका डॉक्यूमेंट्स हमने चेक किया, डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से ये बिहार सरकार की ज़मीन है। उसके बावजूद भी बोल रहे हैं कि हमारी ज़मीन है।
ये गैर मजरूआ जिसको कहते सरकारी ज़मीन।
हैं, गैर मजरूआ है, सरकारी ज़मीन है।
हाँ।
जी।
नहीं तो सरकारी ज़मीनों को ये बेच कैसे लेते हैं?
यही तो पता नहीं चलता सर, कैसे बेच लेते हैं ये लोग। इसी के चलते हमारे गांव में विवाद पैदा हो गया बिहार सरकार की ज़मीन के चलते। यही तो बात सोचने वाली है सर, उन लोगों का घर हमारे पास बस्ती में है ही नहीं है, ज़मीन कहाँ से पैदा हो जाती है सर। बाद में लोग बोलते हैं कि आप यहाँ के रहने वाले नहीं हो, आपका नामो निशान यहाँ पे नहीं है। बहुत ऐसी ऐसी बातें हैं जो समझ से बाहर है इन लोगों की, चाहे हमारे हमारे भी चाहे इनसे भी। और कुछ बातें
अच्छा, आप दलितों को ये गांव के लोग कहते हैं जो ये ब्राह्मण लोग हैं कि आप लोग यहाँ के बासिंदा नहीं हो।
बासिंदा हैं जी, उसके बावजूद भी बावजूद भी ये लोग बोलते हैं कि आप लोग यहाँ के बासिंदा नहीं
नहीं, पाकिस्तान पाकिस्तान से आए हैं क्या आप लोग?
अब लगता तो यही है सर।
अच्छा।
इन लोगों के ख्याल से यही लगता है कि हम लोग पाकिस्तान से आए हैं।
पाल है, एसडीएम है, डीएम है, वो सब क्या कहते हैं?
वो सब तो कहते हैं इसे बेचने वाली ज़मीन नहीं है। आ, मैं कर्मचारी के पास भी गया था, वो भी बोला कि बेचने वाली ज़मीन, उसके बावजूद भी ये पता नहीं किस तरीके से ये लोग बेच दे रहे हैं, ज़मीन को बेच रहे हैं सर।
कि यह वो ज़मीन है, लगभग 35 बीघा इस गांव में ज़मीन है जो कि सरकारी है और उस पर गांव के दबंग किसी न किसी तरह कब्जा करना चाहते हैं। बड़ी बात यह है कि यह सारी ज़मीनें दलित बस्ती के आसपास हैं और इन सारी ज़मीनों को कहते हैं ब्राह्मण कि ये हमारा है।
शुरुआत में यही है कि किसी साजिश के तहत रामचंद्र मिश्र थे एक सीओ पहले, वो पैसा के बल पर ब्राह्मणों के पक्ष में जमाबंदी खोल दिए थे।
उसका हम लोग विरोध किए और विरोध करने के बाद जब बात बढ़ी तो ये लोग ब्राह्मण लोग क्या किए कि वो ज़मीन चौधरी लोगों को लिख दिए। जब यादव लोगों को बेच दिए तो हमने सीओ साहब के पास गया। उस समय सीओ साहब अवधेश कुमार तिवारी थे। उन्होंने बोला, मैंने उनसे कहा कि भाई ऐसी ऐसी बात हमारे गांव में है, इसको रोकिए। सीओ साहब ने बोले कि नहीं, ये हमारे बस की बात नहीं है, हम इसमें हम कुछ नहीं कर सकते हैं। मैंने बोला सीओ साहब से कि साहब, इस गुठनी प्रखंड के जो ज़मीन के मालिक आप हैं और आप कह रहे हैं कि हम इसमें कुछ नहीं कर सकते हैं। ज़मीन रजिस्ट्री हो चुका है तो खारिज दाखिल करने के लिए ये लोग आवेदन दिए थे। मैंने सीओ साहब के पास फिर गया। सीओ साहब से मैंने फिर बोला कि सीओ साहब खारिज दाखिल होने वाला है, आवेदन पड़ा हुआ है, इसको रोकिए। लेकिन सीओ साहब ने आनाकानी कर दिया, उसके ऊपर ख्याल नहीं किया और खारिज दाखिल हो गया। खारिज दाखिल होने के बाद ये ज़मीन यादव लोगों को लिखा गया। लिखने के बाद हम लोग उस पर झोपड़ी डाले। झोपड़ी डालने के बाद विवाद खड़ा हुआ। उसमें रामायण माझी भूत वर्तमान विधायक थे, अमर अमर सिंह वर्तमान मुखिया थे। ये लोग आए और 24 घंटा के अंदर ये साजिश करके, विधि व्यवस्था बना करके, गुंडों को बुला करके, बदमाशों को बुला करके और 6 जुलाई 2013 को 3 बजे ये लोग गोली चलवाई। जहाँ पर पुलिस भी दो ढाई सौ की संख्या में थी। जब गोली चलने लगा तो पुलिस भाग करके ताल में चली गई। नो अंधाधुंध गोलियाँ चला। बचने के लिए, जबकि मेरे को भी दो गोली लगा हुआ है पैर में, बचने के लिए हमको उपाय करना पड़ा। दोनों तरफ से गोलियाँ चली, किसको कौन मारा, किसके गोली से किसको लगी, ये कोई देखा नहीं। उतनी भारी संख्या में कौन किसको पहचानता है।
तो अभी जो जमीन पर कब्जा किसका है?
अभी ज़मीन पर कब्जा कुछ ब्राह्मणों लोगों का है। कोई सरकार आती है तो यहाँ पर दलितों की भलाई नहीं करती है। यहाँ पर पूंजीपतियों का, सामंतियों का भलाई करती है, सामंतियों के बस में रहती है, सामंतियों के का बस चलता है यहाँ पर।
लैट्रिन वैट्रिन बनल बा?
ना हमनी के कुछ नइखे।
बाथरूम लैट्रिन कुछ नहीं
कुछ नइखे बनल हमनी के।
हाँ?
नहीं बनल।
कितना सा, मतलब ई जोन मोदी जी बनवावत रहले हैं लैट्रिनवा उहो नहीं बनल?
ना
ना हमनी के नइखे बनल।
केहू घरे नहीं?
ना हाँ खाली बस एगो नल जल भर भइल बा पानी होता आई बा हमनी के वोट देव जा सतदेव राम के।
ना पानी ठेलले बा सर सर चल के देख ली।
नहीं वोट तो देबू जेकरा के तो लैट्रिनवा काहे नहीं बनल? उ तो मोदी जी कहत हमें घर घर हम शौचालय बनवावत हैं।
नइखे हमनी के बनल हमनी के नइखे बनल।
हाँ।
कहनी लो जे अपना तरफ से बनवा ललो हमनी के बाद में पैसा देब जा त कहन जा हमनी के लगे ना बा ना बनी।
हाँ। तो गांव में ये पूरा जो दलित बस्ती है सौ लोगन के घरों में कौ आदमी के बनल है लैट्रिन?
एमे केहू के नइखे अपना ओर से दू तीन आदमी बनवले बा।
दो तीन घर जेकर घर थोड़ा थोड़ी बहुत पैसा होई।
हाँ हाँ अपना ओर से दू तीन आदमी बनवले बा अपन पैसा लगा के।
आ ओकरा बाद नइखे बनल लैटरिन केहू के।
अच्छा ई बतावा चूल्हा केकरा केकरा मिलल है?
चूल्हा तो अब चमटोली में सबका मिलल बा।
सबका मिलल।
हाँ, मोदी वाला चूल्हा सबका मिलल बा।
खाली मोदी के पखाना नहीं भरा।
हाँ।
और ये जौन एथिया है अभी लॉकडाउन भइल में अनाज उनाज?
अनाज मिलता बीस किलो।
हाँ।
मिलता हमनी के।
अच्छा, अनाज के साथे और ही का मिलेला?
कुछो ना दाल मिलला दाल।
दाल मिल दाल मिलेला ना
का का मिलेला उ बतावा साफ साफ।
खाली दाल आ चाउर एक किलो।
कितना किलो? एक महीना में?
हाँ।
और चावल?
आ बीस किलो।
और गेहूं?
गेहूँ छः किलो हमारा घर मिलेला छः जना बानी जा चार जना चार जना।
कौ जाने बाड़ो लो सब जाने? चार जाने में बीस किलो चावल, एक किलो दाल और चार किलो, पाँच, छः किलो गेहूँ, ये मिलल है ना?
तो कोटा हमनी के मिलेला अलग से उ कोटा मिलेला हमनी के अलग से।
हाँ?
कोटा मिलेला पैसा से।
हाँ।
पाँच साल में तो हमरा देखे में कुछ नहीं कैले हमनी के गरीब के।
तो का चाहत रहल जौन काम नहीं के भइल?
आ हमनी के चाहत रहनी जे जे हमनी के गरीब के उजारल जात रहल इहवा से उजार देलो जिम्मेदार लोग कस्कार लोग। हमनी के गरीब के सरकार मतलब गरीब ए बेरा तक ले सरकार ना चुन के देखल जे की सरकार बा ए बेरा तक ले ए बेरा तक ले का हमनी के देखे खातिर सतदेव राम बाड़े।
तो विधायक के तो राज्य में कोनो सरकार में बाड़े नहीं तो कैसे काम हो?
अब नइखन सरकार में तो ए बेरा तो अब जे सरकार आई ओकरा से बात कर ले।
हमारे इस देश में कह रहे हैं युवाओं को बड़ा रोजगार मिलेगा, नौकरी मिलेगी, तुम्हें क्या उम्मीद है?
ऐसे सर केंद्र सरकार को हम अथी जिम्मेदार देते हैं सर।
हाँ,
वो जैसा मन ऑफर देगी हम लोग वैसे पाएंगे, लेकिन सर हम लोग ज़्यादा मेहनत करते हैं फिर भी हम लोग जॉब नहीं पाते हैं सर।
आप दलित बस्ती से हैं, तो अभी आपको दलित होने के नाते अभी भी समाज में मुश्किल झेलनी पड़ती है?
यस सर. Yes sir.
किस तरह?
जैसे सर बहुत सर ऐसे लोग होते हैं कि क्लास में भी ये सर अथी अनटचेबल करते हैं।
अच्छा, क्लास में किस तरह से बात करते हैं, मतलब अनटचेबल कैसे?
ऐसे सर फ़िलहाल तो फिर जैसे हम लोग बैठते हैं साथ में बात उत करते हैं, फ़िलहाल जो कहते हैं कि चलो साथ में खाना खाएं, ऐसे मानो अनटचेबल काम करते हैं सर।
तो मतलब साथ में नहीं खाते खाना।
Yes sir.
ज़्यादा जातिवाद कौन जाति करती है?
सब ब्राह्मण लोग हैं।
तो ये जो कहते हैं नीतीश कुमार की यहाँ बाहर है, हमने बड़ा विकास किया है, उसका क्या?
कुछ नहीं वो किए हैं जी। हमारा कॉलोनी बनने के लिए आज दो बरिस से वो बोल रहा है कि हम कॉलोनी देंगे, कॉलोनी देंगे, आज तक ले हमको कुछ नहीं। मैं बोला कि राशन कार्ड बनवा देंगे तो राशन कार्ड बनवाया हमने, वो भी घूस लगा लगा के, पैसा लगा लगा के हम लोग राशन कार्ड बनवाया।
कितना घूस लिया?
वहाँ हमको पाँच सौ रुपया लग गया।
अच्छा, पाँच सौ रुपया घूस दे के इस लॉकडाउन में आपने राशन कार्ड बनवाया।
जी।
राशन कितना मिला?
जी हमको पाँच किलो मिला, उसमें भी हमारा नाम काट दिया है, लड़का का नाम काट दिया है, परिवार का खाली सिर्फ नाम है।
परिवार मतलब आपकी पत्नी का?
हाँ।
उसके अलावा किसी का नाम।
ये, ये
पाँच सौ रुपया घूस देने के बाद आपको कुल अनाज छः महीने में कितना मिला है?
हमको छः महीना में मुश्किल से पाँच किलो मिलता है।
तो पाँच महीने में पाँच किलो मिला है।
हाँ पाँच किलो मिला है।
नहीं, पच्चीस किलो मिला एक बार।
हाँ पच्चीस किलो हुआ।
पच्चीस किलो का दाम कितना हुआ अनाज का?
हाँ वही बीस रुपया करके लेता है।
अच्छा तो एक हज़ार का अनाज हो गया, तो आपने पाँच सौ रुपया दे दिया है, तो ठीक है, पाँच सौ रुपया और घूस दे दीजिए तो और दे देगी सरकार, उसमें क्या है, है कि नहीं?
हाँ जी। नहीं तो वो हमारा राशन कार्ड या कॉलोनी के लिए हमको बोला था कि कॉलोनी देंगे।
कॉलोनी मतलब घर देंगे।
हाँ घर देंगे, वो भी नहीं दिया। बोल रहा है कि पैसा दो तो हम।
ये कौन बोलता है ये सब देने के लिए?
अब यहाँ का मुखिया है और सब है, कर्मचारी है, सब लोग बोलता है। नीतीश कुमार का देंगे, वो तो हमको कुछ नहीं दिए हैं। हम उनको वोटे नहीं देंगे अबरी।
अच्छा, अबरी वोट नहीं देंगे आप?
नहीं देंगे, हम किसी को नहीं देंगे, घर पे बैठे रहेंगे वो मंजूर है।
नीतीश कुमार दोबारा चुनेंगे आप?
सर नहीं।
क्यों?
सर हमारे गांव में कोई विकास नहीं है। एक रोड भी है तो साला वहाँ पे पानी लगता है आरसीसी।
तो लोग कहते हैं बिहार में विकास बा, नीतीश कुमार फिर
कहाँ विकास बा साहब, विकास नहीं है।
क्या कमी क्या है? बच्चों को पढ़ने में है, रोजगार में है, क्या दिक्कत
अब कमी सर बच्चों को पढ़ने खातिर रोजगार तो सब ठीक बा, बाकी विकास हमारा गांव में नहीं है। मान लीजिए रोड के विकास बा, बाकी शौचालय नहीं है, कहीं रोड भी सही नहीं है। एने ताल में जाके देखल टू पूरा टूटल फाटल रोड बाटे।
है? स्कूल में कैसे आते हैं?
स्कूल में सर पानी लागल बाटे, कोनो बच आई बारिश जब से भेल तब से पानी लागल बाटे।
कितना दिन से? अरे कितना महीना हो गए?
आ लमसम लॉकडाउन लागल बा तब से तो स्कूल बंदे बाटे। आ फिलहाल में पंद्रह दिन से पानी लागल बाटे स्कूल पर।
पंद्रह दिन से बारिश पानी का।
हाँ, पाँच ले बाटे।
स्कूल कौन क्लास ले आई हूँ? रात में कहाँ जाते हैं आप लोग?
आ जाते हैं कहाँ है ना पानी में जाते हैं। ता अपन लुगा इज्जत कौन लोग खाता है अपन क्रियाक्रम करे के है ना सर।
हम्म।
हैं तो पानी में जाते हैं और ना ही रोड पर के रो, रोके लगे हैं। जब हमनी के कौनो सा कौनो चीज़ नहीं के ना नाम बताओ ना आधा लोग के कटिए गइल बा राशन कार्ड से, राशनो नहीं खे मिलत भरपूर, तो हमनी के कहाँ से देम जा कहाँ हमनी के लगा जमीन भर कट्ठा जमीन के जमीन के कल जा रहे कहीं सरने नहीं खे।
जमीन बा तहरे लगे?
दू कट्ठा।
दू कट्ठा कुल जमीन बा।
हाँ।
दू कट्ठा का मतलब है डंटवा से कितना?
अरे डंटवा दू कट्ठा बहुत होई तो चार चार लगी हुई।
चार लगी कुल जमीन बा तहरे लगे।
हाँ।
तो सरकार का दे ले तहरा के?
कुछ ना देले।
पेंशन मिलता?
ना।
वो बुजुर्ग वाला पेंशन? तो तू का जवान बाड़ा का?
नहीं मिलता है। हाँ तो हम जवान बटले बानी तबे ना मिलेला।
अच्छा, तो तहरे लगे जमीनियो नहीं बा अब बुढ़ाइयो गईला, तो नीतीश कुमार करे ना का जौन तहरा के नहीं देत हूँ कुछ?
राशन राशन आवता राशन भरपूर मिलते नइखे।
दलितों के बीच जमीन का बहुत बड़ा संकट होता है।
यहाँ 35 बीघे की ज़मीन है, उस पर दबंगों का किसी न किसी रूप में कब्जा है। अगर दलित लड़ाई लड़ के अपनी डिग्री लाए हैं तो अब जो है थाना कहता है कि अपने पक्ष में कोर्ट से ऑर्डर लेकर आओ। अभी हमने लोगों से पूछा कितने ज़मीन है, एक कट्ठा और दो कट्ठा, यानी एक दलित के पास उतनी ज़मीन है जिसमें चार गाड़ियां खड़ी हो सकती हैं, और इसके बावजूद उनके पास ज़मीन का कोई तरीका नहीं है, और जो सरकारी ज़मीन है उन पर भी दबंगों का कब्जा है। इस आदमी से हम मिल रहे हैं, उनका नाम सत्यदेव राम है। वह दरौली विधानसभा के इस समय विधायक हैं। Uttar Pradesh और बिहार की सीमा पर यह विधानसभा है और कहते हैं बिहार की आखिरी विधानसभा कहें या बिहार की पहली विधानसभा भी आप कह सकते हैं। हमने वहां से चुनावी यात्रा शुरू की है। सत्यदेव राम हमारे साथ हैं, उनसे बात करेंगे कि पाँच सालों का कैसा अनुभव रहा, आगे क्या तैयारी है, जनता उनके साथ फिर क्यों खड़ी होगी, इन तमाम सीधे सवालों के साथ होंगे। तो विधायक जी, हमें आप ये बताएं कि पिछले पाँच सालों में आपने ऐसा क्या किया है जिसके भरोसे अगले पाँच साल आप आएंगे?
2013 में विरोधी लोगों ने हमारी लोकप्रियता को देखते हुए वो एक फर्जी मुकदमा दर्ज कर दिया। तो पुलिस प्रशासन तो मुझे गिरफ्तार नहीं किया, लेकिन जब हमने पंद्रह के चुनाव में नामिनेशन करने गए तो मेरी गिरफ्तारी हो गई और जेल से ही मैंने चुनाव जीता और जेल में मुझे दो साल बितानी पड़ी। तो दो साल तो चला गया मेरा। सत्रह के जून जुलाई में मेरा बेल हुआ, बाहर आए तो मेरे सामने जो सवाल था, हमेशा विरोधी प्रचार करते थे कि एक एमएलए जीतिए जाएंगे तो क्या करेंगे। हमने विकास पर अपना ध्यान केंद्रित किया, विकास के काम में लग गया। दो साल मैं पूरे तौर पर विकास के काम में लगा रहा, जिसका परिणाम सामने आया कि दरौली से सरयू नदी में हमने पुल बनवाया। मेरे क्षेत्र में रोड तियर से अंदर हमने वो ग्रामीण सड़कें थी, उसको पथ निर्माण में पीडब्ल्यूडी में स्थानांतरित करवा करके, स्वीकृत करवा करके उसमें काम लगा दिया। अभी वो सात आठ मीटर चौड़ा रोड बन रहा है, जिससे लोगों में काफ़ी खुशी है। जब बिहार के मुख्यमंत्री लालू प्रसाद हुआ करते थे, आज 27 वर्ष पहले उन्होंने यहाँ से तीन किलोमीटर पर दोन है, रेफरल हॉस्पिटल का उन्होंने शिलान्यास किया था, लेकिन वो रेफरल हॉस्पिटल कार्यरत नहीं हो सका।
और वो सत्ताईस वर्षों से वैसे ही इंतज़ार कर रहा था। उसके कुछ भवन बने थे, वो भी गिर गए थे और हमने उस रेफरल हॉस्पिटल को सरकार से स्वीकृत कराया, जो आज वो बन रहा है तेज़ी से। पूरे बरसात में पानी निकाल करके वो ठेकेदार बना रहा है। उसने मुझसे वादा किया है कि हम मार्च अप्रैल में ये हॉस्पिटल हैंड ओवर कर देंगे। या इसी तरह से आप एक गुठनी में चीताखल गांव है, वहाँ बाबा बालनाथ उच्च विद्यालय था, वो चौंसठ में उसका निर्माण हुआ था। किसी ने दान साढ़े छः बीघा ज़मीन दिया था दान में, लेकिन बाद में उसी के इर्द गिर्द के जो लोग उस ज़मीन को कब्जा करने की कोशिश कर दी और स्कूल लगभग ठप हो गया था, एडमिशन बंद हो गया था, स्ट्रक्चर का काम बंद हो गया था। तो मैंने गया तो लोगों ने कहा कि भाई अब हम लोगों के बच्चे कहाँ पढ़ेंगे, वो स्कूल थोड़ा अच्छा स्कूल भी रहा है। हमने उसमें पढ़ा तो कहा कि मेरा ज़मीन है, हम क्यों देंगे, अब ले जाइए अपना विद्यालय। और काफ़ी अध्ययन करने के बाद पता चला कि ये ज़मीन दान की है। तो हमने कहा कि दान की ज़मीन तो कोई नहीं ले सकता है जब संस्था है यह है तो। हमने लग कर के उस ज़मीन को निकाला, प्रशासन को बुलाया और पूछा प्रशासन से कि क्यों इसमें स्ट्रक्चर का काम रुक गया है, क्यों एडमिशन रुक गया है, जवाब दो मुझे। लोगों ने कहा कि नहीं अब सब चलेगा। तो मैंने अपने फंड से साठ लाख रुपया दे करके और बाउंड्रिंग कराने का काम शुरू करवा दिया ताकि ज़मीन का विवाद ख़त्म हो जाए। हमने शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव से मिल कर के बात की। ढाई करोड़ का इस सिवान में सबसे एक नंबर का भवन बन रहा है, एक तल बन गया है, दूसरा का की तैयारी चल रही है। तो ये सब काम जो किए और जो किसान के लिए जो नहर है, वो नहर के भी हमने पास करवा दिया, जो उसका बीच का पोर्शन होता है पेट, वो सब प्लस्तरा हो जाए ताकि पानी तुरंत वहाँ से छूटने के बाद यहाँ पहुँच जाए, पानी हमेशा रहे तो किसानों की कोई परेशानी ना हो। तो ये सारे काम हमने करवाया है तो विभाग से मिल कर के आ, ये सब काम मैंने करवा दिया। सभी गाँवों में सड़क बनाए हैं, स्कूल बनाए हैं, स्वास्थ्य केंद्र बनाए हैं, आ, पुल बनाए हैं, नाला बनाए हैं। सारे गांव में ये चर्चा है, आप जा कर के थोड़ा ग्रामीणों से पूछेंगे तो वो लोग खुद कहेंगे और लोग कह ही रहे हैं। अभी इस कंस्टिट्यूएंसी में कोई बहुत पॉलिटिकल गतिविधि की चर्चा नहीं हो रही है। लोगों ने मान लिया है कि इस तरह का विकास कभी हम लोगों ने देखा तो नहीं है, सुना भी नहीं है। वो विकास की गति वहाँ तक पहुँच गई है, विकास की गाड़ी पटरी पर चढ़ गई है और लोग इसको कबूल कर लिया है। तो हम ये कहना चाहते हैं उसमें कि हमको किसी ने मारा पांच लाठी और मेरा दुश्मन बन गया, दुश्मन है, ठीक है। अब आप आए हैं, आप हमको मारने लगे तो हम आपको फूल माला इसलिए चढ़ावें कि जे हमारा तो दुश्मन वो है। अभी तो आप हमको मार रहे हैं तो आपके खिलाफ हमको अभी प्रतिरोध करना होगा ना। वही यहाँ बात है। अभी भाजपा पूरे देश में जो काम कर रही है, जन विरोधी काम कर रही है, लोकतंत्र पर हमला कर रही है, संविधान को ख़त्म कर रही है और देश बेचने के कार्रवाई में लगी हुई है। तो अभी मेरा एक कम्युनिस्ट क्रांतिकारियों का फ़र्ज है कि अभी हम जनता के सेवा में हम अपना सब कुछ कुर्बान करें, हम लोकतंत्र को बचावें, हम संविधान को बचावें, हम देश बेचने से बचावें और जनता के हक अधिकार दिलाने का काम करें।
हमने सबसे बात की, विधायक से बात की, जनता से बात की, लोगों से जानना चाहा कि इस पहली विधानसभा की हालत क्या है। बिहार में चुनाव घोषित हो चुके हैं, पार्टियां टिकट बांटने लगी हैं, दाम लगने लगे हैं, लेकिन जनता जहां खड़ी थी वहीं खड़ी है। जिस गांव में हम खड़े हैं वहां किसी भी दलित घर में सरकार की ओर से शौचालय नहीं बनवाया गया है। लोगों ने बताया कि उज्ज्वला योजना के तहत उनको सिलेंडर और चूल्हा तो मिला है, लेकिन शौचालय नहीं बना है। बारिश का मौसम है, यह महीना सितंबर का है, चारों ओर पानी है। अगर इस वक्त सबसे ज़्यादा किसी चीज़ की कमी महसूस हो रही होगी इन परिवारों को, इन घरों को, तो वो है शौचालय। तो नहीं है। पेट भर अन्न का सवाल वह भी बड़ा है, दूसरी तरफ दबंगों का अत्याचार है और इस बीच चुनाव होना है। यह बिहार की पहली विधानसभा है दरौली, जो Uttar Pradesh से लगती है। यहाँ से Janjwar ने एक चुनावी यात्रा शुरू की है। Janjwar की विधानसभा की चुनावी यात्राएं चुनिंदा क्षेत्रों की दिखाते रहेंगे कि कैसे लोग किसको पसंद कर रहे हैं, किसको नापसंद कर रहे हैं और क्यों और कैसे वोट देंगे।